Dhyeya TV पर आपका स्वागत है। न्यूज़ दिस आवर प्रोग्राम में हम बात करेंगे जैकब स्वान बेसिन की, जो सुर्खियों में है। जैकबस्वान बेसिन ग्रीनलैंड के पाँच सबसे बड़े बेसिनों में से एक है और यह ग्रीनलैंड के तीन सबसे बड़े ग्लेशियर में से भी एक है। वैज्ञानिकों ने हाल ही में कहा है कि ग्रीनलैंड की यहाँ स्थित आइस शीट यानी बर्फ की चादर टूटने के कगार पर है। जैकब स्वान बेसिन के पास स्थित इस बड़े आइस शीट को पृथ्वी पर दूसरा सबसे बड़ा आइस शीट माना जाता है। जलवायु परिवर्तन के कारण यहाँ तेजी से बर्फ पिघल रही है। अगर इसके पिघलने की दर को नहीं रोका गया तो इससे ग्लोबल सी लेवल में सात मीटर की बढ़ोतरी हो सकती है। यूनिवर्सिटी ऑफ कोपेनहेगन और आर्कटिक यूनिवर्सिटी ऑफ नॉर्वे ने जैकब स्वान बेसिन के पास किए अपने अध्ययन से यह निष्कर्ष निकाला है कि तापमान में बढ़ती उष्णता पृथ्वी के विनाश का कारण बन सकती है। NASA के ओशन मेल्टिंग ग्रीनलैंड मिशन, जिसे ओएमजी मिशन भी कहते हैं, के अनुसार जो ग्लिस्टीन ए रडार है उससे NASA को डेटा मिला कि जैकबस्वान ग्लेशियर ग्रीनलैंड का फास्टेस्ट मूविंग और फास्टेस्ट थिनिंग ग्लेशियर है और साथ ही इसे fastest flowing glacier in the world भी कहा जाता है। 2014 तक ग्रीनलैंड सात सौ उनतालीस गीगाटन आइस खो चुका है और इस आइस लॉस में जैकबसन ग्लेशियर और चार अन्य ग्लेशियरों का योगदान तीस प्रतिशत है। ग्रीनलैंड की आइस शीट अमेरिकी शहर टेक्सास से तीन गुना बड़ी है। जैकबस्वान ग्लेशियर कुल ग्रीनलैंड आइसबर्ग्स के दस प्रतिशत को प्रोड्यूस करता है, जो समुद्र में प्रवेश करने वाले बिलियन चार बिलियन टन आइस के बराबर है और यह ग्रीनलैंड आइस कैप्स के छः प्रतिशत को ड्रेन करता है, यानी अपवाहित करता है। इससे पूर्व कुछ समय पहले ही यहाँ spalte glacier, जिसे 79 एन भी कहते हैं, टूट गया था, जो आकार में चंडीगढ़ के बराबर था और इसकी पुष्टि यूरोपियन स्पेस एजेंसी के कॉपरनिकस और sentinal 2 satellites ने भी की थी। साथ ही पीटरमैन ग्लेशियर जो ग्रीनलैंड में है, वो भी वहाँ भी टूटने की घटना इसके आई थी और इसलिए ये सुर्खियों में था।